नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे मानसिक मंदता यानी कि Mental Retardation के बारे में, जिसको हम बौद्धिक अक्षमता भी कहते हैं। मानसिक मंदता वह स्थिति है जिसमें व्यक्ति के दिमाग का विकास नहीं हो पाता है। इसकी बुद्धिलब्धि सामान्य से नीचे स्तर की होती है। यह वह अवस्था है जिसमें बच्चों का मानसिक विकास शारीरिक विकास से कम होता है। अब आता है इसका प्रकार। American Association of Mental Retardation ने इन्हें निम्न प्रकार से वर्गीकृत किया है। नंबर एक आता है सीमांत मानसिक मंदता, जिसको बॉर्डर लाइन के अंतर्गत रखते हैं। इसकी आयु सत्तर से पिचासी वर्ष होती है। अगला आता है अति अल्प मानसिक मंदता, जिसको हम माइल्ड के अंतर्गत रखते हैं। इसमें पचास से सत्तर के बीच आयु होती है। अगला आता है अल्प मानसिक मंदता, जिसको हम मॉडरेट के अंतर्गत रखते हैं। इसमें आयु पैंतीस से पचास के अंतर्गत होती है। अगला आता है गंभीर मानसिक मंदता, जिसको हम सर्वर के अंतर्गत रखते हैं। इसकी आयु बीस से पैंतीस के बीच में होती है। अगला आता है अति गंभीर मानसिक मंदता, जिसको हम सर्वर प्रोफाउंड कहते हैं। इसकी आयु ज़ीरो से पच्चीस के बीच में होती है। अब आते हैं इसके लक्षण। इनके लक्षण निम्न प्रकार से होते हैं। नंबर एक, धीमी गति से इसमें विकास होता है। अगला होता है इसमें विचार व्यक्त नहीं कर पाते हैं। अगला ध्यान की कमी आदि। मानसिक मंदता क्या है? मानसिक मंदता एक ऐसी समस्या है जो किसी के भी विकास को प्रभावित करती है। यह समस्या बच्चे के विकास वर्षों यानी ज़ीरो से अठारह साल के दौरान प्रकट होती है। इस समस्या से जूझ रहे बच्चे की सीखने की क्षमता और बुद्धिमत्ता अपनी उम्र के अन्य बच्चों के मुकाबले बहुत कम होती है। अपनी इसी अक्षमता के चलते पीड़ित सामान्य रूप से कार्य करने में भी असमर्थ रहते हैं। यह समस्या जन्म से अथवा बचपन से ही पीड़ित में मौजूद हो रहती है। इस समस्या के कई कारण होते हैं और इसका अक्सर बेहद कम से बहुत अधिक तक होता है। जो लोग मानसिक रूप से मंद होते हैं, उनको कई कार्यों में समस्या हो सकती है, जैसे किसी के साथ बात करना, खुद की देखभाल करना, दैनिक जीवन, सामाजिक कौशल, सामुदायिक संपर्क, खुद का संचालन करना, स्वास्थ्य और सुरक्षा, स्कूल संबंधित गतिविधियाँ, खाली समय की गतिविधियाँ, अन्य काम करना आदि। अगला था मानसिक मंदता के प्रकार क्या हैं। मानसिक मंदता के चार मुख्य वर्ग हैं। पीड़ित को इन सभी में से एक स्तर उनके द्वारा मानवीकृत आईक्यू टेस्ट बुद्धि परीक्षण में किए गए प्रदर्शन के आधार पर किया जाता है। इसके साथ ही इस बात का भी परीक्षण किया जाता है कि पीड़ित कितनी जल्दी बातचीत करना या सामाजिक तौर पर घुलने मिलने जैसी चीज़ें सीख पाता है। नंबर एक आता है सौम्य या बेहद कम मानसिक मंदता। मानसिक मंदता वाले जिन लोगों की आईक्यू स्तर की अधिकतम संख्या पचपन से सत्तर होती है, उन्हें सौम्य मानसिक मंदता वाला माना जाता है। सौम्य मानसिक मंदता से ग्रस्त बच्चों की समस्या का पता अक्सर तब तक नहीं चल पाता है जब तक वह अच्छे से अपने स्कूल के वर्षों में ना जा जाएँ। अगला आता है मंद मानसिक मंदता। मानसिक मंदता से पीड़ित लोग वे होते हैं जिनकी आयु को चालीस से चौवन तक होती है। बच्चे जो मध्यम मानसिक मंदता से ग्रस्त होते हैं, वे अपनी शारीरिक मांसपेशियों के कार्य में बोलने आदि जैसे कार्य काफ़ी देरी से शुरू कर पाते हैं। हालाँकि इन पीड़ितों में उपयोगी अकादमिक कौशल प्राप्त करने की संभावना तो नहीं होती है, लेकिन वे कुछ स्वास्थ्य और सुरक्षा की आदतें, बुनियादी बातचीत और अन्य सामान्य कौशल सीख सकते हैं। अगला आता है गंभीर मानसिक मंदता। मानसिक मंदता हुए से ग्रस्त जिन लोगों में न्यूनतम आयु बीस से लेकर उनतालीस तक होती है, उनकी समस्या को गंभीर मानसिक मंदता माना जाता है। उनकी इस स्थिति की जांच जन्म के समय या उसके बाद कुछ ही समय के भीतर कर ली जाती है। अगला आता है गहन मानसिक मंदता। मानसिक मंदता से ग्रस्त लोगों में कुछ ही ऐसे लोग होते हैं जिनकी आयु का स्तर ज़ीरो से चौबीस तक होता है, जिन्हें गहन मानसिक समस्या माना जाता है। इनकी इस समस्या का पता आमतौर पर इनके जन्म के समय ही चल पाता है। मानसिक मंदता के लक्षण। बौद्धिक विकास को प्राप्त करने में विफलता, अपनी उम्र के मुताबिक विकास के लक्षण दिखाने में विफलता, जिज्ञासा में कमी और समस्याओं को हल करने में कठिनाई महसूस होना, चीज़ें याद रखने में कठिनाई होना, स्कूल द्वारा आवश्यक शिक्षा संबंधी मांगों को पूरा करने में असमर्थता, बच्चे जैसे व्यवहार कर रहता है, आमतौर पर यह व्यवहार रोगी के उसके बोलने के तरीके से प्रदर्शित होता है। साथ ही सामाजिक नियमों को ना समझ पाना भी इसका एक लक्षण होता है। मानसिक मंदता से ग्रसित बच्चों को निम्न लक्षण से पहचान सकते हैं। नंबर एक है, बच्चे के जन्म होते ही तुरंत न रोना। अगला है, बच्चे का विकास अन्य बच्चों की तुलना में धीमी गति से हो रहा हो, अर्थात देर से चलना, बैठना, बोलना शुरू करना आदि। अगला है, किसी भी कार्य व कुशलता को धीमी गति से सीख पाना। अगला है, अपनी उम्र के अनुसार सामान्य कार्यों को जैसे भोजन करना, बटन लगाना, कपड़े पहनना, समय देखना आदि कुशलता से न कर पाना। अगला है, भाषा का सही प्रयोग न कर पाना। अगला है, पढ़ाई में पीछे रहना। अगला, अपनी उम्र के अन्य बच्चों के साथ घुल मिल नहीं पाना। अगला, अपनी उम्र में से कम उम्र के बच्चे की तरह व्यवहार करना। अगला है, दैनिक कार्यों के लिए दूसरों पर निर्भर रहना। कारण आते हैं इसके। मानसिक मंदता होने के कई संभावित कारण हो सकते हैं, जैसे गर्भ में बच्चे का विकास सही से न हो पाना, गर्भावस्था के दौरान माँ की अच्छी देखभाल न हो पाना या माँ को कोई तकलीफ होना, जन्म के समय बच्चे को सिर पर भारी चोट लगना, छोटी उम्र में सिर पर कोई गहरी चोट लगना, बच्चे को संतुलित पोषण आहार तथा सही वातावरण न मिलना, अनुवांशिक कारण, मिर्गी दौरे या तेज बुखार का होना आदि।
अब आते हैं इसकी चिकित्सा तथा उपचार। मानसिक मंदता एक आजीवन रहने वाली अवस्था है जिसके पूर्ण उपचार के लिए कोई दवा नहीं खोजी जा सकी है अथवा इसके इलाज के लिए यहाँ वहाँ भटकने व बिना समय गंवाए इसके बारे में जानकारी प्राप्त करें। मनोवैज्ञानिक तथा मनोचिकित्सकों का परामर्श जरूर लें। बच्चे का बुद्धि यानी कि आय को परीक्षण जरूर करा लें। बच्चे को उसकी ज़रूरत के अनुसार विशेष विद्यालय में प्रशिक्षण के लिए भेजें। धन्यवाद।